हलो फ्रेंड्स बहुत-बहुत स्वागत है आपका मायसरजी.com के इस चैनल पे और मैं हूँ आपका दोस्त वारब शुक्ला दोस्तों हम लोग campus preparation से related videos देख रहे हैं जिसके अंतरगत हम एक series देख रहे हैं जिसमें हम C language के output निकालने वाले programs कर रहे हैं इसी सलसले को आगे बढ़ाते हुए आज एक कोशन और लेकर आया हूँ यहाँ पर आपको एक two-dimensional care array का declaration consider करना है जो कि यहाँ blue color से लिखा हुआ है यहाँ पर हमने एक array बनाया है two-dimensional A100-100 अब कोशन यह है कि मान लेते हैं कि हमारी जो main memory RAM है जहाँ पर यह array store होगा बनेगा वो byte addressable है और इस array के पहले block का address 0 है तो हम 0 से counting start कर रहे है अब आपको यह बताना है कि A40-50 का address क्या होगा A40-50 का address इन 4 में से कोई एक है अब आपको यह बताना है कि इन 4 में से कौन सा options है आप चाहें तो screen को pause कर लीजे इत्मिरान से output निकाल लीजे और उसके बाद video को resume करिए क्योंकि इसके बाद अब मैं बताने वाला हूँ इसका solution तो चलिए सबसे पहले तो हम यह समझते हैं कि यहाँ पर जो care array बना हुआ है वो कैसा है A100-100 इसका मतलब यह हुआ एक row में 100 blocks है हला कि memory तो लगातार में ही मिलती है sequence में ही मिलती है लेकिन हम उसे conceptualize करते है rows and columns में तो हम कहते हैं यह two dimensional array है तो 100 care blocks होंगे एक row में और ऐसी कितनी rows होंगी 100 rows होंगी तो यह second row है ठीक है तो अगर मैं counting करूं एक row में यह पहला block है तो इसका index है 0 फिर 1 फिर 2 फिर 3 ऐसे करते हुए जो आखरी वाला होगा उसका होना चाहिए 99 यह हो गई एक row यह पहली वाली जो row है इसका index हमने माल लिया 0 फिर अगली row है उसका index माल लेते हैं 1 इस तरीके से कई सारी rows होंगी और आखरी row होगी row number 99 क्योंकि total मिला के 100 rows यहाँ पर है तो अब आप समझ सकते हैं कि इस तरीके से care array को memory मिली होगी मैं फिर कहा देता हूँ कि यह सिफ conceptual diagram होता है actual में तो memory लगातार में ही मिलती है पर यह conceptual diagram से आपको काफी benefit होगा समझने में अब हम लोगों को जो address पता करना है वो किसका पता करना है वो पता करना है A40-50 का चलिए तो कुछ address हम suppose कर लेते हैं जैसे मैंने यहाँ address suppose कर लिया 0 क्योंकि question में दिया हुआ है कि हम पहले block का address 0 suppose कर लें क्योंकि एक care block 1 byte का होता है तो अगला care block का address हो जाएगा 1 फिर 2, फिर 3 and so on इस तरीके से क्योंकि एक row में 100 blocks है तो 0 में अगर मैं 100 add करूंगा तो मुझे पता चल जाएगा 2nd row के पहले block का address that is 100 तो जो 3rd row है उसके पहले block का address हो जाएगा 200 और इस तरीके से आगे बढ़ेगा यानि हर row में 100 100 bytes consume होगी अब यहाँ पर लिखा हुआ है a 40 50 यानि हमें row number 40 को देखना है यह row number 0 है row number 1 है row number 2 है ऐसे करते हुए row number 40 के बारे में बात करना है जो कि बीच में कहीं आने वाली है row number 40 में भी 100 blocks होगे जैसा कि सभी rows में है अब इसमें जो पहला block है इसका address क्या होगा तो बहुत simple है यह calculation करना क्योंकि हर एक row 100 byte की है तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं कि जो पहले block का address है जिसको हम A से भी denote कर रहे हैं उसमें हम add कर रहे है 40 चीक है इस तरीके से इसको ऐसे भी denote कर सकते हैं और बाद में उसमें add होगा 50 चीक है उसके de-referencing होगी यह दोनों एक ही बात लिखे हुए है लेकिन यह समझने में कई लोगों को दिक्कत होती है इसलिए आप तो simple समझिए A का मतलब हो गया 0 क्योंकि array का नाम उसके पहले block के address को represent करता है उसमें हम add कर रहे है 40 तो ध्यान रखिए यहाँ पर A में अगर मैं one add करता तो 100 आता इस बात को समझ पा रहे हैं A में अगर मैं one add करूंगा तो 100 आएगा क्यों क्यों क्योंकि A जो की पहले array के base address को represent करेगा उसमें one add करने पर अगले array के base address बन जाएगा A प्लस 2 करूंगा तो क्या आएगा 200 आ जाएगा क्योंकि 100-100 byte की jump होने वाली है A प्लस 3 करूंगा तो 300 हो जाएगा तो अब आपको यह निकालना है कि A प्लस 40 कितना होगा बहुत simple calculation है आप 100 के multiples में चल रहे हैं तो यह हो जाएगा 4000 जिसका मतलब इस वाले block का address 4000 है मैं black color से ले देता हूँ इस वाले block का address 4000 होने वाला है अब हमें निकालना है A 40 50 इसका मतलब यह अगर index number 0 है 1, 2, ऐसे करते हुए बीच में कहीं पर एक block आएगा जिसका index number होगा 50 हमें इस वाले block का address निकालना है तो अब इसमें 50 और add कर देते हैं क्योंकि अगर इस पहले block का address है 4000 तो इसके जस्ट बाद वाले का होगा 40001 फिर 40002, 40003 इस तरीके से तो 50th block का हो जाएगा 4050 यस तो यह हो गया हमारा answer और यहाँ पर 4 options में से जो दिये हुए है उसमें पहला वाला option correct है तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको यह concept समझ बें आया होगा और यह calculation बहुत simple है आपको समझ बें आ गया होगा अब यहाँ पर अगर care type का array नहीं होता तो क्या फरक पड़ सकता था care type का नहीं होता तो एक block one byte का नहीं होता जिस type का भी वो block होता उसके accordingly उसका size consider किया जाता तो इस question में variation यह आ सकता है कि care की जगे वो int did मैं आपको बता दूँ यह question gate exam में भी आ चुका है तो इस तरह के questions gate की preparation के लिए भी बहुत important Thank you